नमस्कार, आपके पसंदीदा शो बीच बहस में मैं मोहम्मद अतीक आपका स्वागत करता हूं। हर बार की तरह इस बार भी हम आपके लिए लेकर आए हैं आपसे जुड़े हुए मुद्दों को। आज हम बात करेंगे हृदय से जुड़ी समस्याओं की। दिल से संबंधित बीमारियां एक गंभीर समस्या है जिन्हें समय समय पर निरंतर देखभाल की आवश्यकता होती है। भारत में हृदय रोगों के कारण मौतों की संख्या में पिछले कुछ वर्षों में बढ़ोतरी हुई है। ये एक चौंकाने वाली बात है। खराब जीवन शैली इसका मुख्य कारण है। मोटापा, तनाव और अस्वास्थ्यकर यानी कि अनहेल्दी आहार की आदतें इसके लिए जिम्मेदार मानी जाती हैं। आजकल नौजवानों में भी हृदयघात की घटनाओं में भी इजाफा हुआ है। हष्ट-पुष्ट तंदुरुस्त नौजवान चलते फिरते और जिम करते हुए हार्ट अटैक का शिकार हो रहे हैं। ये हमारे लिए खतरे की घंटी है। हमें अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक होना होगा। हृदय रोग क्या है, हृदय रोगों से कैसे बचें और हार्ट की समस्याओं का बेहतर इलाज क्या है, इन सभी सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में हाजिर हैं हृदय रोग विशेषज्ञ Dr. Rajiv Gupta जी। सर, आपका हमारे इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
सर, हम सबसे पहले तो आपसे चर्चा की शुरुआत करेंगे और पहला सवाल यही लेंगे कि जो हार्ट की समस्या है, जो हार्ट की बीमारी क्या है और ये कैसे होती है?
वैसे तो हृदय रोग कई प्रकार के होते हैं, पर जो हमारा ध्यान आजकल है, जो मेन कारण है हृदय रोग से मृत्यु का, उसको कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ या हार्ट की धमनियों की बीमारी बोलते हैं।
जी।
ये एक एपिडेमिक है। पहले पश्चिमी देशों में स्टार्ट हुआ, पर वहाँ पे बचाव के कारणों को उन लोगों ने काफ़ी हद तक समझा, इम्प्लीमेंटेशन किया उसका, उसकी वजह से वहाँ हृदय रोग कम हो गए। पर भारत एवं कई जो विकसित विकासशील देश हैं, उनमें हृदय रोग की संख्या पिछले 20-30 साल में बढ़ती जा रही है। और ये प्रमुखतः कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ या हृदय की धमनियों की बीमारी है। इसके अलावा हृदय की मांसपेशियों की बीमारी होती है, जिसको हम कार्डियोमायोपैथी बोलते हैं। हृदय के इलेक्ट्रिक करंट की बीमारियाँ होती हैं, जिसको हम एट्रियल फिब्रिलेशन या वेंट्रिकुलर एक्टोपिक्स वो बोलते हैं। हृदय में इन्फेक्शंस होते हैं, जैसे रूमेटिक heart disease जो बच्चों में होता है,
जी।
इन्फेक्शंस, झिल्ली में इन्फेक्शन हो जाता है। और एक तरह की और बीमारी जिसको हम कॉन्जेनिटल heart disease बोलते हैं, जो बिल्कुल ही पैदाइशी होती हैं और कई बच्चे उसके शिकार होते हैं।
जी।
तो बहुत प्रमुख कारण तो कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ ही है, जिसके बारे में अब सबका ध्यान है और जो भारतवर्ष आश्चर्य की बात यह है कि जितने ज़्यादा heart disease के मरीज़ भारतवर्ष में हैं उतने दुनिया में कहीं नहीं है, किसी देश में नहीं है। इवन चीन जो हमसे जनसंख्या में ऑलमोस्ट बराबर है, हमसे थोड़ा सा पीछे हो गया, उसमें भी हृदय रोग कम है बजाय हमारे देश के।
बिल्कुल। सर, कई बार ऐसा देखा जाता है कि लोग हृदय रोग को पहचान ही नहीं पाते हैं। अगर हम आपसे पूछें कि हृदय रोग के लक्षण क्या हैं या यूँ कहें कि दिल का दौरा पड़ने के लक्षण क्या-क्या हैं, तो ये इस पर क्या कहेंगे आप?
तो हृदय रोग की एक पूरी श्रृंखला है या पूरी सीरीज़ है जिसके बारे में जिस तरह से वो हृदय रोग प्रेजेंट कर सकता है।
जी।
100 में से 25 केसेस तो सडन इवेंट या सडन कार्डियक डेथ या सडन कोलैप्स उससे सामने आते हैं।
जी।
जैसे आपने सुना कि जिम में लोग बैठे हुए जिम में एक्सरसाइज कर रहे हैं, एक्सर्शन कर रहे हैं या चल रहे हैं, पार्टी में बैठे हैं और बैठे बैठे चक्कर आ गया, गिर गए।
हम्म। हम्म। जी।
इसको हम सडन कार्डियक इवेंट बोलते हैं और उसकी वजह से वो भी हृदय रोग का एक लक्षण है।
हम्म।
उसके अलावा एक स्टेबल एंजाइना, व्यक्ति को चलने के अंदर हृदय में जकड़न होती है, तो मेनली प्रॉब्लम बीच में होता है एक्चुअली, जो हृदय का जो बीच का हिस्सा है, जो छाती का बीच का हिस्सा है, लेफ्ट में नहीं बीच में, उसमें जकड़न होती है या भारीपन होता है, चलने पे होता है, थोड़ी देर बैठते हैं कम हो जाता है, इसको हम स्टेबल एंजाइना बोलते हैं।
हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म।
अगर ये एंजाइना टिपिकली 2 से 3 मिनट तक रहता है फिर ठीक हो जाता है।
हम्म।
एक और है अनस्टेबल एंजाइना, जिसके अंदर जो दर्द हुआ बैठे बैठे हो गया, सोते हुए हो गया, बाथरूम में हो गया, तो वो 5-7 मिनट हुआ फिर ठीक हो गया।
जी। जी।
तो जो रेस्ट की अवस्था में होता है उसको हम अनस्टेबल एंजाइना बोलते हैं।
हम्म।
और ये दर्द अगर 15-20 मिनट से ज़्यादा हो गया उसको हम एक्यूट हार्ट अटैक की परिभाषा में आता है।
हम्म।
टेक्निकली उसको एक्यूट मायोकार्डियल इन्फार्क्शन बोलते हैं, पर लेमैन के लिए उसको एक्यूट हार्ट अटैक या हार्ट का दौरा वो बोलते हैं।
जी। जी। तो सर जी। सर, हृदय रोग जो होते हैं कई बार तरह तरह के होते हैं। अगर हम जानना चाहें कि कौन कौन से प्रकार होते हैं या कौन कौन से होते हैं, तो उस पर क्या कहेंगे आप?
तो हृदय रोग की जो हमने 4 परिभाषाएं बताई, सडन कार्डियक इवेंट और उसमें हृदय की चाल में फ़र्क आ जाता है, इसको एरिथमिया बोलते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
तो सडनली हार्ट की नाड़ी में रुकावट हुई, कोई मेन नाड़ी में रुकावट हो गई, उसकी वजह से हार्ट की चाल में फ़र्क आ गया, चाल या तो कम हो गई या बहुत तेज़ हो गई, और दोनों स्थिति में पसीना आएगा, घबराहट होगी।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
पर जो दूसरा प्रमुख जो एक्यूट मायोकार्डियल इन्फार्क्शन जिसको अपन बोलते हैं, उसके अंदर हृदय के अंदर नाड़ियों में रुकावट रहती है और एक जो नाड़ी है वो 100% ब्लॉक हो जाती है।
जी। हम्म। जी।
तो जो 100% ब्लॉक हो जाती है उसकी वजह से हृदय की मांसपेशियों में कुछ डैमेज होता है, उसको इन्फार्क्शन बोलते हैं।
जी।
और जो डैमेज होता है तो हार्ट की पंपिंग कम हो जाती है और पंपिंग कम होने की वजह से हृदय की क्षमता कम हो जाती है और उसकी वजह से सांस फूलता है और घबराहट सी होती है।
हम्म। हम्म हम्म
तो ये दो प्रमुख कारण हैं और इसके बीच की भी कई अवस्थाएं हैं जिसमें हृदय रोग के सिम्टम्स हो सकते हैं।
हम्म बिल्कुल सर, जैसा कि हमारा जो विषय है हृदय रोग से निदान, तो अगर हम जानना चाहिए हृदय रोग के निदान क्या हैं और उसके उपचार क्या हैं, तो इस पर क्या कहना चाहेंगे आप?
तो सबसे प्रमुख तरीका हृदय रोग की जानने के लिए मेडिकल हिस्ट्री होती है।
जी। हम्म
हर एक डॉक्टर जब हम ट्रेनिंग करते हैं, मेडिकल स्टूडेंट को जब हम पढ़ाते हैं, ये पढ़ाते हैं कि हिस्ट्री सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है।
हम्म जी।
लक्षण क्या है, सिम्टम्स क्या हैं, और सिम्टम्स इंडिकेट करते हैं कि इसको वास्तव में हार्ट की बीमारी है कि नहीं है।
हम्म जी।
छाती में दर्द के तो कई कारण होते हैं, कोई सुई चुभ रही है, कोई साइड में दर्द हो रहा है, कहीं और दर्द हो रहा है, उसकी वजह से भी नस में इन्फेक्शन हो गया, पेट में खाने की नली में कोई सूजन आ गई, फेफड़े में कोई डैमेज हो गया, उसकी वजह से भी छाती में दर्द हो सकता है।
हम्म जी। या चोट लग गई किसी चीज़ की वजह से तो उससे दर्द हो गया। जी। हम्म
पर सबसे डेंजरस जो दर्द होता है वो हार्ट का होता है, इसलिए अपने को उसके लिए ट्रेनिंग दी जाती है कि आप पहचानें कि हार्ट का लक्षण दर्द कौन सा है।
हम्म जी।
अगर शक है हार्ट की बीमारी होने का तो उसके फिर कई टेस्ट होते हैं।
जी।
सबसे सिंपल टेस्ट तो ECG या इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी होता है, जो आजकल वाइडली उपलब्ध है, सरकारी डिस्पेंसरीज में, क्लिनिक्स में, सब जगह, प्राइवेट में भी मिलता है।
हम्म हम्म हम्म
तो ECG ज़रूर करवाएं अपना जाके, जिससे कि ये क्लियर हो कि हार्ट में कोई डैमेज तो नहीं है।
जी। बिल्कुल।
पर अटैक तो ECG में आ जाता है, पर एंजाइना जो स्टेबल एंजाइना या अनस्टेबल एंजाइना कई बार ECG में नहीं आती है, उसके लिए अपने को और भी टेस्ट करने पड़ते हैं।
हम्म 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 हम्म
तो दो तरह के टेस्ट होते हैं, एक तो खून के अंदर कुछ बायोमार्कर्स हैं, जैसे ट्रोपोनिन है या CPK-MB करके टेस्ट होता है।
हम्म जी। जी।
ये दो टेस्ट हैं जो हृदय की मांसपेशियों में डैमेज हुआ या नहीं हुआ उसकी जानकारी देते हैं।
हम्म
और उसके अलावा स्ट्रेस टेस्ट मशीन पे चला के या कुछ एक्सरसाइज करवाने के बाद में ECG किया जाता है, एको किया जाता है, उससे भी मालूम पड़ता है कि हृदय होने की संभावना, हृदय रोग होने की संभावना है कि नहीं है।
हम्म हम्म जी। बिल्कुल। सर, कई बार देखा जाता है जब सर्दियां शुरू होती हैं तो सर्दी के मौसम में हृदयघात की घटनाएं काफ़ी बढ़ जाती हैं, तो ऐसा क्यों होता है?
तो ये क्योंकि हृदय रोग की जो बीमारी है वो हृदय की मांसपेशियां सिकुड़ जाती हैं, नसें सिकुड़ जाती हैं, उसकी वजह से होता है।
जी। हम्म जी।
जो चीज़ें मांसपेशियों में सिकुड़न बढ़ाती हैं, जैसे सर्दी के अंदर देखा कि स्किन सफ़ेद पड़ जाती है, वैसे हृदय की नाड़ियाँ भी संकुचित हो जाती हैं।
हम्म हम्म हम्म
एक बात। दूसरी बात, सर्दी के मौसम में ब्लड प्रेशर आमतौर पे बढ़ जाता है।
जी।
जब ब्लड प्रेशर बढ़ता है तो हार्ट पे लोड पड़ता है।
हम्म
तीसरी बात, जो हार्ट की धमनियों में रुकावट होती है, जो कोलेस्ट्रॉल जमा हुआ है, उसमें प्लाक जो है वो रप्चर हो जाता है, वो भी सर्दी के मौसम में ज़्यादा होता है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
और उसके अलावा पॉल्यूशन, अंदर रहना, इन्फेक्शंस, इन सब से हृदय के अटैक होने के रिस्क बढ़ जाता है।
हम्म। जी।
इसलिए सर्दी के मौसम में ये सब चीज़ें ज़्यादा होती
बढ़ जाती है, बिल्कुल सही कहा आपने। सर, आजकल यंग जनरेशन में भी हृदयघात में वृद्धि आई है, इसका क्या लक्षण है? जैसे अभी आपने शुरू में भी बताया कि आदमी दौड़ रहा है, भाग रहा है, इवन जिम कर रहा है, ट्रेडमिल पर दौड़ते दौड़ते गिर जा रहा है और उसकी मौत हो जा रही है। सर, ये क्या कारण है, इनकी क्या चीज़ें हैं?
है। प्रीमेच्योर heart disease जो कि 20 से 50 साल की उम्र के बीच में होता है, एक बहुत बड़ी समस्या है और भारतवर्ष में ये सबसे अधिक होती है।
जी। हम्म।
हमने अध्ययन किया कि 2020 के अंदर, मतलब 2000 शताब्दी के प्रारंभ में करीब 1.5 लाख प्रतिवर्ष प्रीमेच्योर heart disease होती थी।
जी। हम्म।
तो जो लेटेस्ट डेटा आए हैं 2021 के, उसमें वो 1 लाख से बढ़ के 3 लाख हो गया, तो 3 गुना बढ़ गया।
जी।
अभी क्यों बढ़ा? एक तो हमारी जीवन शैली बड़ी असंयमित हो गई,
बिल्कुल।
तंबाकू का सेवन बढ़ गया, अल्कोहल का सेवन बढ़ गया, जो ख़राब तरह का भोजन है इसको हम अनहेल्दी फूड बोलते हैं, खासकर तली हुई चीज़ें, ट्रांस फैट्स, फास्ट food, विदेशी फास्ट फूड और देसी फास्ट फूड दोनों जिम्मेवार हैं।
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल।
पहले घरों में महीने में एक बार फास्ट फूड का उपयोग होता था, आजकल रोज़ ही होता है।
हम्म।
तो यंग जनरेशन उससे ज़्यादा प्रभावित है।
हम्म।
एयर पॉल्यूशन, नॉइज़ पॉल्यूशन, ये भी इसके कारण हैं यंग एज में हृदय रोग होने के।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। सर, जिस तरीके से यंग जनरेशन के ऊपर जो ये हार्ट अटैक की समस्याएं आ रही हैं, इस तरह की घटनाओं से आम आदमी में एक भय व्याप्त हो गया है, तो इस पर आप जो नागरिक ये प्रोग्राम देख रहे हैं उनसे क्या कहेंगे आप?
अब भय करने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
हृदय रोग तो एक जीवन शैली का हिस्सा है।
जी।
आमतौर पे अगर 80 साल के बाद में या 90 साल के बाद में हृदय रोग होगा या नाड़ियों की स्पीड कम होगी तो उसको तो आप कंट्रोल कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये यंग एज में नहीं हो, और यंग एज में नहीं हो इसके लिए बचपन से ही स्वस्थ जीवन शैली अपनानी पड़ेगी।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
इसके लिए सरकार भी सहयोग कर सकती है, पॉल्यूशन कंट्रोल करे, साफ़ पानी, स्वच्छ हवा का हर एक व्यक्ति को जो मूल अधिकार है वो प्राप्त हो, स्वच्छ भोजन, पॉल्यूशन रहित भोजन सबको मिले, और जो चीज़ें जैसे कि फल हैं, हरी सब्जियां हैं, कच्चा अनाज है, मोटा अनाज है, इस सब का प्रयोग ज़्यादा किया जाए तो हृदय रोग की संभावना कम होती है।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
पर सबसे प्रमुख जो चीज़ है वो है व्यायाम, एक्सरसाइज।
बिल्कुल।
और ये एक्सरसाइज जो स्कूली बच्चों में स्टार्ट की जा सकती है कि बच्चा स्कूल में पढ़ रहा है, उन सबको कम से कम आधा घंटा एक घंटा गेम्स के लिए हैबिट डालें, कुछ ना कुछ आउटडोर एक्टिविटीज़ करें। मैं कई बच्चों से पूछता हूँ कि जो कुछ गेम्स खेलते हो क्या, तो वो कहते हैं साहब हाँ रोज़ खेलते हैं। मैंने कहा कितना खेलते हो? आधा घंटा खेलते हैं। क्या करते हो? वीडियो गेम्स खेलते हैं।
<laughs> सर ये भी इस तरीके की चीज़ें आ रही हैं, जितना डिजिटाइजेशन बढ़ रहा है, जो आधुनिकता के दौर में आदमी खेल ग्राउंड पे कम लेकिन मोबाइल में ज़्यादा आ रहा है। जी।
तो एक वो भी एक कारण है।
हम्म।
मोबाइल से सिर्फ आपका आधा घंटा एक घंटा, हम सबसे बच्चों से कहता हूँ, बड़ों से भी ये कहता हूँ कि बजाय मोबाइल फ़ोन को एक घंटा देखने के, अगर आप वही चीज़
हम्म। खेल कूद के मैदान में जाएं, अपना कुछ भी करें।
खेल कूद के मैदान में जाएं, आउटडोर एक्सरसाइज करें, उससे आपके हृदय रोग होने के चांसेस करीब 50% तक कम हो सकते हैं।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और सब ये मेरे से पूछते हैं कि अगर हमें सब स्वस्थ जीवन शैली अपनाएं तो क्या होगा।
हम्म।
मैंने कहा कि ये नहीं कि आपको हृदय रोग होगा ही नहीं, हो सकता है आपको 100 साल में हो, पर जो आपके यंग एज में जो यंग चांसेस बहुत कम हो जाए।
हम्म। जो चांसेस थे वो कम हो जाएंगे। बिल्कुल सही कहा आपने। तो सर जैसे मान लीजिए अगर किसी को हृदय रोगी है, अगर उसको हृदय का रोग है, तो उसको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और क्या सावधानियां बरतनी चाहिए?
इसके पहले एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हर एक व्यक्ति को ये मालूम होना चाहिए कि उसके आसपास हृदय रोग का हॉस्पिटल है, हृदय रोग के सेंटर्स या सरकारी अस्पताल या जहाँ हृदय रोग के इलाज की सुविधाएं हैं वो हैं कि नहीं है, और उसका वो ध्यान रखे, उसका फ़ोन नंबर नोट करके रखे, नंबर एक।
हम्म। जी। हम्म।
नंबर दो, अगर किसी को हृदय रोग प्रारंभिक अवस्था में हो रहा है, घर पे घबराहट हो रही है, तो एक सिंपल सा सॉल्यूशन है।
हम्म। हम्म।
एस्प्रिन की जो गोली आती है, सॉल्यूबल एस्प्रिन खूब मिलती है, शायद 10 पैसे की गोली है वो, उसको हमेशा अपने घर में रखें।
जी। हम्म। हम्म।
और अगर आपको बेचैनी लगे तो एक गोली चबा लीजिए या पानी में घोल के ले लीजिए।
हम्म। हम्म।
उससे हृदय रोग की जो रुकावट की जो नंबर है करीब 20% तक कम हो जाता है।
हम्म। हम्म।
सीवियरिटी हार्ट अटैक की वो भी कम हो जाती है।
जी।
एक बात। दूसरी बात, आजकल हृदय आघात का जो सबसे बढ़िया इलाज है वो हार्ट की एंजियोप्लास्टी है।
हम्म। हम्म।
भारत सरकार ने, राजस्थान सरकार ने हर एक डिस्ट्रिक्ट में मेडिकल कॉलेजेस खोले हैं जहाँ पे एंजियोग्राफी की सुविधाएं आहिस्ता आहिस्ता डेवलप हो रही हैं।
हम्म। हम्म। जी।
तो ऐसे हॉस्पिटल में जाके अगर इमीडिएटली एंजियोप्लास्टी कर दी जाए 90 मिनट के अंदर अंदर, तो उसकी वजह से हृदय की जो मांसपेशियों में डैमेज होता है उसका रिस्क आधे से भी कम हो जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
हमने देखा है कि अगर 10-15 मिनट में ही एंजियोप्लास्टी कर दी जाती है तो 100% ठीक हो जाते हैं, फिर तो लगता है कि बीमारी कभी हुई नहीं।
हम्म।
तो ये दो चीज़ें, एंजियोप्लास्टी एक अच्छा इलाज है, पर इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हृदय की दवाइयाँ एक बार स्टार्ट होती है तो ज़िंदगी भर चलती है, क्योंकि खराबी आर्टरीज़ की नहीं है, खराबी तो अपने खून की है।
जी। हम्म। हम्म।
खून में जमने की टेंडेंसी है, कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ज़्यादा है, शुगर ज़्यादा है, कुछ और तरह के पदार्थ हैं वो ज़्यादा है, जेनेटिक रिस्क है।
हम्म।
तो इन सब बातों का खून पर असर पड़ता है और खून की नाड़ियों में जाके खून जमा हो जाता है।
जी।
तो इसलिए एक बार दवाई चालू करते हैं तो डॉक्टरी सलाह के बिना दवा बंद नहीं करें, ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज़।
हम्म। हम्म। सावधानी बरतने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। बिल्कुल। तो सर, जिस तरीके से भागदौड़ भरी ज़िंदगी है, ये इसमें हर आदमी वर्किंग आदमी है, तो इस तरीके से जो हृदय के रोग से बचने के लिए हमें किस तरीके के खान पान की अपने जीवन शैली में जोड़ने की ज़रूरत है?
एक बड़ा साधारण सा उदाहरण है इसका, जो किसान खाता है या जो गरीब व्यक्ति खाता है वो तो अमीर व्यक्ति को खाना चाहिए, और जो अमीर व्यक्ति खाता है वो तो अपने जानवरों को भी नहीं खिलाना चाहिए आप।
जी। हम्म। हम्म।
तो इसलिए ये बहुत आवश्यक है कि जो मूलभूत तरह का भोजन है, स्वच्छ सब्जियां, स्वच्छ जो मौसमी फल आ रहे हैं वो खाइए, मोटा अनाज खाइए, सब्जियों में कम तली हुई चीज़ें खाइए, तेल घी जो भी खा रहे हैं कम से कम खाइए।
जी। हम्म।
तो ये सब चीज़ों का अगर अपन स्वच्छ करेंगे, मैं सबसे दो ही बातें बोलता हूँ, एक तो फ्रूट्स वेजिटेबल्स का उपयोग ज़्यादा करें, कम से कम 400-500 ग्राम प्रतिदिन, और जो तेल घी है उसको ज़्यादा तले नहीं, उबाले नहीं।
हम्म। हम्म।
अगर कच्चा खाते हैं तो वो बेस्ट तरीका है, अगर पका के खाना है या कढ़ाई में तल के खाना है वो सबसे ख़राब चीज़ है।
हम्म। हम्म।
तो कच्चा तेल या कच्चा घी खाने में नुकसान नहीं है, पर थोड़ा बहुत उसको भी मात्रा अधिक नहीं होनी चाहिए।
हम्म।
सब balance carbohydrates, balance proteins, balance fats या बैलेंस डाइट करेंगे तो उससे अच्छा रहेगा।
हम्म। बिल्कुल। सर, कई बार देखा जाता है कि जो फास्ट फूड आते हैं कई बार मार्केट में उपलब्ध होते हैं, पिज़्ज़ा बर्गर ले लीजिए, इस तरह की और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, वो बच्चे बहुत प्रेफर करते हैं उनको, जो यंग जनरेशन है वो बहुत उसको अप्रिशिएट करती है और उसको बहुत चाव से खाती है, तो उनको क्या कुछ कहना चाहेंगे आप?
ये जो फास्ट फूड्स हैं, शुगर है, सॉल्ट है, ये तीन चीज़ें हैं।
जी।
ये तीनों की तीनों चीज़ें अपनी सभ्यता में नहीं है।
हम्म।
जब बच्चा पैदा होता है उसको ना नमक का टेस्ट मालूम है, ना चीनी का टेस्ट मालूम है, ना फैट का टेस्ट या ट्रांस फैट्स का टेस्ट मालूम है।
जी।
अपन अपने कंफर्ट के लिए, पेरेंट्स अपने कंफर्ट के लिए उनको ये खिलाते हैं कि ये खा ले।
हम्म।
यूरोप में एक बहुत बड़ा अभियान चल रहा है, बच्चे को पैदा होता है तो चीनी नहीं दी जाती, नमक नहीं दी जाता, एक साल तक कम से कम।
हम्म।
और वो लोग तो ये कहते हैं कि ज़िंदगी भर चीनी खाने की ज़रूरत ही क्या है, इसकी कोई आवश्यकता ही नहीं है।
बिल्कुल। हम्म।
नमक जो एक्स्ट्रा लेते हैं उसकी ज़रूरत नहीं है, जो खाने में नमक पड़ा हुआ है वो बहुत है।
जी।
और जो फैट्स हैं, जो तला फला फैट्स है, इसको हम ट्रांस फैट्स बोलते हैं, वो सबसे ज़्यादा नुकसान करता है।
हम्म।
अपन पहले ज़माने में लौना मक्खन खाते थे, लौना घी खाते थे, जो कच्चा होता है उसको अपन ने सेक के उसको जो अच्छा फैट था उसको ट्रांस फैट में कन्वर्ट कर दिया, और ट्रांस फैट चीज़ में भी आ गया, प्रोसेस चीज़ में ट्रांस फैट्स ही होते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये सब जो चीज़ें हैं, ट्रांस फैट्स की जो उपयोग है, अगर इन तीन चीज़ों का उपयोग अपन कम कर लें, चीनी का, सॉल्ट का और ट्रांस फैट्स का, तो हृदय रोग की जो घटनाएं हैं वो भी आधी रह जाएंगी।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म जी। सर, कई बार देखा जाता है कि कोरोना के बाद से बहुत से लोगों में ये भ्रम आ गया है कि जो लोग कोरोना पॉजिटिव थे उनका इम्यून काफ़ी कमज़ोर हो गया है। इसमें कितना दम है सर, इस पर क्या कहना चाहेंगे आप?
कोरोना के दौरान इसमें दो तरह की बातें आ रही हैं। एक तो सामने, एक तो कोरोना से हार्ट अटैक हुए क्या, तो कोरोना जब इसको एक्यूट इन्फेक्शन होता है, खासकर जो सीरियस इन्फेक्शन होता है, उसकी हार्ट की नाड़ियों में भी इन्फेक्शन हो जाता है और उसकी वजह से अटैक, जिस टाइम पे कोरोना चल रहा है उस टाइम पे हार्ट अटैक होने की संभावना बढ़ जाती है।
हम्म। जी। जी। हम्म हम्म
पर वो तो बीमारी का हिस्सा है। 2 या 3 महीने बाद में वो सब चीज़ें स्टेबलाइज हो जाती हैं, इन्फेक्शन भी स्टेबलाइज हो जाता है।
हम्म हम्म
इसको हम लॉन्ग कोविड बोलते हैं।
जी।
तो लॉन्ग कोविड में हृदय रोग परिभाषाएँ, उसमें 100 तरह के लक्षण दिए हुए हैं, उसमें एक भी लक्षण हृदय रोग से संबंधित नहीं है, क्योंकि ये देखा गया कि जैसे जैसे इन्फेक्शन ठीक होता है, जो हृदय की आर्टरीज़ की जो सूजन आई है वो ठीक हो गई और उसकी वजह से हृदय रोग की होने की संभावना नहीं के बराबर है।
जी। हम्म हम्म जी।
तो एक बात तो यह है कि 3 महीने तक रिस्क रहता है, 3 महीने तक आप सावधानी रखें, ज़्यादा एक्सर्शन नहीं करें, जिम वगैरह नहीं जाए, और 3 महीने के बाद में आहिस्ता आहिस्ता जीवन शैली में फिर से वहीं पहुंच जाए और उसमें कोई रिस्क वाली बात नहीं है।
हम्म हम्म। सर, अभी आपने जिम करने की बात कही, अगर हम कहें तो आम आदमी अपने जीवन शैली में किस तरह के व्यायाम को शामिल करे, योगा करे, जिम करे या फिर वो ग्राउंड पे जा कर के वर्कआउट करे, क्या कुछ करना चाहिए?
जो पतंजलि योग है वो तो अष्टांग योग है, उसमें 8 चीज़ें हैं, पर मैं हर एक व्यक्ति को 4 चीज़ बताता हूँ।
जी। हम्म। जी।
सबसे पहली चीज़ है उसमें नियमित वॉकिंग या जॉगिंग जो भी करते हैं, वॉकिंग करें, घूमना करें।
हम्म
पहले 3 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से स्टार्ट करें, 3, 4, 5, 6, 6 किलोमीटर तक भी 30 साल के बाद में एक अच्छी स्पीड है, उस स्पीड से आप वॉक करें कम से कम 40 मिनट।
हम्म जी। जी।
दूसरा काम है मसल ट्रेनिंग, जो मांसपेशियां हाथ की पाँव की मांसपेशियों को मजबूत करने के लिए जो क्रॉस ट्रेनर होता है या वेट लिफ्टिंग होती है, 2-3 किलो का वेट हफ्ते में 2 बार करें 5-5, 10-10 मिनट के लिए।
हम्म
तीसरा है बैलेंसिंग, कमर की जो मांसपेशियां होती हैं उनकी एक्सरसाइज। और बैलेंसिंग करने के लिए सबसे एक पाँव पे खड़े होके 10 सेकंड तक या 2 पाँव पे खड़े होकर 10 सेकंड तक ये एक्सरसाइज करें आप, तो वो अच्छा रहेगा।
हम्म हम्म
और चौथी चीज़ है योगा, जिसको अपन योग बोलते हैं आजकल।
हम्म
तो इन चारों चीज़ों का जब संयोजन हो जाता है उसको मैं योग बोलता हूँ।
हम्म
योगा अलग, सिर्फ योग अलग,
लेकिन इन चारों चीज़ों का जब संयोजन होता है तो वो योग कहलाता है।
तो वो योग कहलाता है।
जी।
तो इसलिए योग की परिभाषा या जो योग कर रहे हैं उनको ये समझना चाहिए कि सिर्फ योगिक एक्सरसाइजेज इनफ नहीं है।
हम्म हम्म
जब तक ये चारों चीज़ों का संयोजन नहीं होगा तब तक वो कंप्लीट योग नहीं होगा।
हम्म हम्म
उसके अलावा पतंजलि में तो आठ अष्टांग योग है, यम नियम, उसमें खाने पीने की बातें भी करी हैं।
हम्म जी।
तो जब तक आपकी जीवन शैली पूर्ण तरह से स्वस्थ नहीं होगी, पूरे अष्टांग योग को, अष्टांग जो 8 अंग हैं उनको आप अंगीकार नहीं करेंगे, उनका समायोजन नहीं करेंगे, तब तक योग पूरा नहीं होगा।
हम्म। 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 हम्म।
वो तो जो आप सिर्फ योगा कर रहे हैं वो तो 1/8 हिस्सा है।
बिल्कुल। सर, आधुनिकता के दौर में कई बार देखा जाता है कि आजकल जो लोग होते हैं, चाहे वो यंग जनरेशन हो, चाहे वो बुज़ुर्ग हो या कोई भी हो, मोबाइल का चलन बहुत बढ़ गया है। रात में देर रात तक मोबाइल देखना, उसके बाद में लगातार उसमें लगे रहना और उसका कहीं न कहीं इसका असर हमारे शरीर पर भी पड़ता है और जीवन शैली पर पड़ता है। तो ऐसे लोगों को क्या कुछ कहेंगे आप?
स्क्रीन टाइम में टेलीविज़न भी आ गया, फ़ोन भी आ गए और कंप्यूटर्स भी आ गए।
जी। जी। हुँ।
तो टोटल स्क्रीन टाइम जो गवर्नमेंट ऑफ कई देशों ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इसको कहा है कि 1 घंटे से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
हुँ। हुँ।
आजकल वो जो प्रोफेशनल्स हैं, जो IT professionals, जो 8-8 घंटे देखते हैं, तो उसकी वजह से उनकी आंखें कमज़ोर हो जाती हैं।
हुँ। हुँ।
विदेशों में खासकर एप्पल कंपनी या गूगल कंपनी में आजकल जो कंप्यूटर्स की जो डेस्क्स हैं वो बैठने की जगह खड़े होने की कर दी उन लोगों ने।
जी। हुँ।
तो आदमी खड़े होकर काम करता है कंप्यूटर के ऊपर, बैठ के काम नहीं करता है।
हुँ।
जैसे कि थोड़ी सी एक्टिविटी रहती है और कंप्यूटर को थोड़ा सा दूर रखते हैं, कंप्यूटर पर स्क्रीन लगाते हैं, जैसे कि आपकी आंखें डैमेज नहीं हो।
जी।
पर जो यंगस्टर्स या जो ओल्ड पीपल हैं जो कंप्यूटर फ़ोन पे भी एक एक घंटा देख रहे हैं, उसके वजह से आंखें तो कमज़ोर होती ही हैं, माइंड भी कमज़ोर होता है।
जी। हुँ। जी।
और इसके लिए बहुत आवश्यक है कि माइंड की स्वस्थ रहने के लिए ये इसका कम से कम प्रयोग किया जाए।
जी। हुँ। बिल्कुल। सर, जैसे कि हमारी चर्चा हो रही है, हम लोग हृदय के पर हृदयघात या हृदय रोगों पर चर्चा कर रहे हैं। मान लीजिए अगर हम लोग चलते-फिरते कहीं पर किसी को हार्ट अटैक आ गया, तो ऐसी सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए? प्राथमिक उपचार क्या है?
दो बातें हैं, अगर किसी को व्यक्ति को पेन हो रहा है तब तो उससे पूछें कि तुमको पहले हार्ट की बीमारी है कि नहीं है, और उस टाइम पे उसका अगर एस्प्रिन है तो एस्प्रिन दे दी जाए गोली, जिससे कि जो ब्लॉकेज है वो खुलने की संभावना बढ़ जाती है।
हुँ। जी। हुँ। हुँ।
पर किसी का अगर हार्ट बंद हो गया, कार्डियक अरेस्ट हो गया, उसके लिए प्रत्येक व्यक्ति को जो बेसिक लाइफ सपोर्ट सिस्टम है कि हार्ट की पंपिंग कैसे की जाती है, उसकी जानकारी होनी चाहिए।
हुँ। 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 जी। हुँ।
सरकार इसके बारे में बहुत जागरूक है और कई प्रोग्राम चला रही है।
जी। हुँ।
हॉस्पिटल्स के अंदर भी कई पुलिसमैन के लिए भी ट्रेनिंग हो रही है, जो हेल्थ वर्कर्स हैं उनके लिए भी ट्रेनिंग हो रही है, सबके लिए ट्रेनिंग हो रही है।
जी, बिल्कुल। तो सर, आज आपने जो हार्ट का विषय हमारा था उस पर आपने इतनी महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी, हमारे जो दर्शक हैं उनको आपने इतनी बढ़िया इन्फॉर्मेशन दी, उसके लिए हम आपका बहुत-बहुत आभार प्रकट करना चाहेंगे।
धन्यवाद।
तो जिस तरीके से ये कार्यक्रम आपने देखा, हमने आपको जानकारी दी, इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद और तब तक के लिए नमस्कार।